नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Bollywood Unboxing में। दोस्तों, कुछ फिल्में ऐसी होती हैं जिसमें स्टार कास्ट, डायरेक्टर, संगीत सारी चीज़ें सटीक होने के बाद भी उन फिल्मों को दर्शकों का प्यार उस समय नहीं मिल पाता। दोस्तों, आज हम बात करेंगे साल 1974 की ऐसी फिल्म की जो मोस्ट एंटरटेनिंग होने के बाद भी उस साल टॉप 10 में भी जगह नहीं बना पाई थी। दोस्तों, यह फिल्म उस साल कमाई के हिसाब से 12वें नंबर पर रही और इसने करीब एक करोड़ तीस लाख रुपए का बिजनेस किया और सेमी हिट साबित हुई। दोस्तों, हम बात कर रहे हैं साल 1974 के दिसंबर महीने की 6 तारीख को रिलीज़ हुई अमिताभ बच्चन, प्राण और परवीन बाबी की फिल्म majboor की। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल Bollywood Unboxing पर नए हैं तो हमारा चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि हम फिल्मों से जुड़ी अंदर की बातें आपके लिए लाते रहते हैं। दोस्तों, फिल्म majboor को 1973 में लॉन्च किया गया था। इस फिल्म के स्टोरी राइटर थे सलीम जावेद। यह अमिताभ बच्चन के साथ सलीम जावेद की दूसरी फिल्म थी। दोस्तों, सबसे पहले इस फिल्म की कहानी सलीम जावेद ने निर्माता जीपी सिप्पी को सुनाई। जीपी सिप्पी को कहानी पसंद भी आई, लेकिन वे इसकी जगह कोई मल्टी स्टार मूवी पर काम करना चाहते थे, क्योंकि जीपी सिप्पी की पिछली फिल्म सीता और गीता ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी। निर्माता जीपी सिप्पी ने सलीम जावेद से कोई मल्टी स्टार मूवी की कहानी सुनाने को कहा तो सलीम जावेद ने उन्हें शोले की कहानी सुना डाली। निर्माता जीपी सिप्पी को शोले के मुकाबले majboor की कहानी थोड़ी सी हल्की लगी। तब जीपी सिप्पी ने majboor की स्टोरी को छोड़ दिया और शोले पर काम स्टार्ट कर दिया। बाद में सलीम जावेद ने ये स्टोरी निर्माता प्रेम जी को सुनाई। उन्हें फिल्म पसंद आई तो स्क्रिप्ट 2 लाख रुपए में उन्हें दे दी गई। निर्देशक के तौर पर चुने गए रवि टंडन। रवीना टंडन इन्हीं रवि टंडन की बेटी हैं। रवि टंडन को फिल्म की स्क्रिप्ट काफ़ी लंबी लगी, खासकर वे सीन जिसमें अमिताभ बच्चन पर ब्रेन ट्यूमर हावी होता है। रवि टंडन ने ये सीन बहुत फास्ट शूट कर लिए थे। समस्या यहाँ यह थी कि उस समय दर्शकों को इस बीमारी के बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं थी और सीन इस तरह से शूट करने थे कि दर्शकों को सीन भी समझ में आ जाए। दोस्तों, फिल्म majboor साल 1970 में आई हॉलीवुड फिल्म फॉल्स विटनेस से प्रेरित थी। इस फिल्म के मुख्य कलाकार थे अमिताभ बच्चन, परवीन बाबी, pran, farida jalal, Satyen Kappu, Sulochana Latkar, Iftikhar, D K Sapru, Madan Puri, K N Singh, Rahman, Mac Mohan, Murad और जगदीश राज। दोस्तों, ये उस समय की फिल्म है जब pran को अमिताभ बच्चन से ज़्यादा मेहनताना फिल्म के लिए मिलता था। दोस्तों, यह अमिताभ बच्चन की एकमात्र ऐसी फिल्म है जिसमें उन्होंने रहमान, अनूप कुमार और शिव कुमार जैसे अभिनेताओं के साथ पहली और आखिरी बार काम किया था। फिल्म majboor अभिनेत्री परवीन बाबी की चौथी फिल्म थी और अमिताभ बच्चन के साथ वे पहली बार इस फिल्म में नजर आई थी।
इसके बाद दोनों ने सुहाग, दीवार, देश प्रेमी, दो और दो पाँच, कालिया, काला पत्थर, महान, नमक हलाल, शान, खुद्दार और अमर अकबर एंथोनी जैसी फिल्मों में साथ काम किया। इन फिल्मों में आधा दर्जन फिल्में ऐसी हैं जिनमें वे एक दूसरे के अगेंस्ट कास्ट किए गए थे। दोस्तों, फिल्म majboor परवीन बाबी की पहली नोटेबल फिल्म थी। इससे पहले उन्होंने चरित्र, धुएं की लकीर और 36 घंटे जैसी फिल्मों में काम किया था। इस फिल्म के बाद ही परवीन बाबी का करियर रफ्तार पकड़ गया था। फिल्म majboor में अभिनेता डी के सप्रू ने परवीन बाबी के पिता का किरदार निभाया था। अभिनेता डी के सप्रू कई फिल्मों में अपने बेहतरीन अभिनय के लिए जाने जाते हैं। आगे जाकर उनके बेटे तेज सप्रू ने भी हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में सहायक भूमिकाएं निभाई और कई फिल्मों में विलेन के बेटे या विलेन के राइट हैंड के किरदार में नजर आए। तेज सप्रू के अलावा तेज सप्रू की बहन प्रीति सप्रू भी फिल्मों में सक्रिय रही। अभिनेता डी के सप्रू की दूसरी बेटी रीमा सप्रू ने माधुरी दीक्षित के सेक्रेटरी रहे राकेश नाथ के साथ शादी की थी। साल 2002 में आई फिल्म ये दिल आशिकाना से डेब्यू करने वाले अभिनेता करण नाथ के नाना डी के सप्रू ही हैं। दोस्तों, फिल्म majboor में अमिताभ बच्चन की बहन की भूमिका में नजर आई थी farida jalal. यह farida jalal की बहन की भूमिका वाली काफ़ी लोकप्रिय फिल्म रही थी। अमिताभ बच्चन और farida jalal पर फिल्माया गया गाना देख सकता हूँ मैं कुछ भी होते हुए उस समय का काफ़ी फेमस गाना रहा था। दोस्तों, farida jalal और pran को इस फिल्म के लिए 1975 के फिल्म फेयर पुरस्कार के लिए बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर की कैटेगरी में नॉमिनेशन भी मिला था। दोस्तों, फिल्म majboor में निर्देशक रवि टंडन ने पहली बार अमिताभ बच्चन के साथ काम किया था, जो कि सलीम जावेद ने लिखी थी। इसके बाद रवि टंडन और अमिताभ बच्चन ने कादर खान द्वारा लिखी फिल्म खुद्दार में भी साथ में काम किया। दोस्तों, फिल्म के निर्देशक रवि टंडन इस बात को लेकर टेंशन में थे कि फिल्म में pran की एंट्री बहुत देर बाद हो रही थी। इस समस्या को सुलझाने के लिए निर्देशक ने फिल्म में pran का गाना जोड़ दिया। गाना था कि फिर ना कहना माइकल दारू पीकर दंगा करता है। उस समय अभिनेता pran का ये जलवा था कि वे अपने दम पर ही फिल्म को हिट करवा देते थे। फिल्म में pran का माइकल डिसूजा के रूप में एक खास किरदार है जो फिल्म के एंड तक चलता है और फिल्म के हीरो को न्याय भी दिलाता है। pran का इस फिल्म में एक अलग ही अंदाज देखने को मिलता है। फिल्म में pran अपने हाथों का उपयोग दूरबीन की तरह देखने में करते हैं। pran ने ये एक्सपेरिमेंट फिल्म के निर्देशक रवि टंडन को देखकर किया था। pran इससे पहले भी कई एक्सपेरिमेंट इस तरह के कर चुके थे। फिल्म majboor के बाद इसके निर्माता प्रेम जी और निर्देशक रवि टंडन फिर एक साथ आए साल 1980 में। इस साल इस जोड़ी की फिल्म थी जवाब, जिसमें राज बब्बर और स्मिता पाटिल ने काम किया था।
दोस्तों, फिल्म majboor में क्लाइमैक्स वाला सीन 1970 में आई हॉलीवुड फिल्म कोल्ड स्वेट से कॉपी किया गया था। फिल्म कोल्ड स्वेट के एक सीन में चार्ल्स ब्रांसर की कार हाईवे से नीचे रेत और पहाड़ी वाले इलाके में आ जाती है। फिल्म majboor में अमिताभ बच्चन को चार्ल्स ब्रांसर जैसी ही लाल कार्वेट कार ड्राइव करते हुए दिखाया गया है। दोस्तों, यह सीन हूबहू फिल्म कोल्ड स्वेट के जैसा ही फिल्माया गया था। दोस्तों, अविजीत घोष की किताब 40 retakes Bollywood classic you may have missed में फिल्म majboor को जगह दी गई है। दोस्तों, साल 2002 में आई सुनील शेट्टी, नम्रता शिरोडकर और इंद्र कुमार की पार्थो घोष द्वारा निर्देशित फिल्म मसीहा को पहले majboor टाइटल से बनाया जा रहा था। यह वही फिल्म थी जिसकी शूटिंग के दौरान अभिनेता इंद्र कुमार हेलीकॉप्टर से गिर गए थे और उनका पैर टूट गया था। इसी कारण यह फिल्म बहुत लेट हो गई और इसका शीर्षक majboor से बदलकर मसीहा कर दिया गया। दोस्तों, साल 2008 में मिमोह चक्रवर्ती अभिनीत उनकी डेब्यू फिल्म जिमी की लगभग पूरी स्टोरी फिल्म majboor से ही ली गई थी। फिल्म जिमी में मिमोह मर्डर का दोष अपने सर ये सोचकर ले लेता है कि वह मरने वाला है। दोस्तों, 1970 में आई हॉलीवुड फिल्म फॉल्स विटनेस से प्रेरित फिल्म majboor का दूसरी भाषाओं में भी रीमेक बना। साल 1976 में तेलुगु में इसे राजा नाम से अभिनेता सोहन बाबू के साथ बनाया गया। साल 1979 में तमिल में नान वाजवयप्पन नाम से अभिनेता शिवाजी गणेशन के साथ बनाया गया। इस फिल्म में उनकी हीरोइन थी के आर विजया। इस फिल्म में रजनीकांत ने pran वाली भूमिका निभाई थी। दोस्तों, फिल्म majboor में संगीत दिया था लक्ष्मीकांत प्यारेलाल ने और इसके गीत लिखे थे आनंद बख्शी ने। फिल्म के सारे गाने लगभग हिट रहे थे। दोस्तों, इस फिल्म में अभिनेता सज्जन ने डॉक्टर का किरदार किया है, जिन्होंने बाद में रामानंद सागर के धारावाहिक विक्रम और बेताल में बेताल की भूमिका निभाई थी। दोस्तों, फिल्म majboor में मैक मोहन ने प्रकाश नाम के कैरेक्टर का रोल प्ले किया था। यह कैरेक्टर चोरों से पुरानी कीमती चीज़ें खरीदकर ऊंचे दाम में लोगों को बेचता है। यह मैक मोहन की शुरुआती दौर की फिल्म है। फिल्म के निर्देशक रवि टंडन ने मैक मोहन की बहन से शादी की थी। इस लिहाज से मैक मोहन रवीना टंडन के रिश्ते में मामा लगते हैं। दोस्तों, दरअसल अभिनेता मैक मोहन का असली नाम मोहन माखीजानी था। उनकी शुरुआती कई फिल्मों में उनके द्वारा निभाए गए कैरेक्टर मैक के कारण उन्होंने अपने नाम को आगे मैक मोहन नाम से फिल्मों में दिया। अमिताभ बच्चन के साथ ही मैक मोहन ने majboor के अलावा शोले, शान, सत्ते पे सत्ता, डॉन, जंजीर, खून पसीना, कसौटी, महान और काला पत्थर जैसी फिल्मों में काम किया। दोस्तों, साल 1974 के दिसंबर महीने में रिलीज़ हुई फिल्म majboor कमाई के मामले में टॉप 10 में भी जगह नहीं बना पाई थी। ये एक बहुत दुर्भाग्यपूर्ण बात रही थी। दोस्तों, उस साल की रिलीज़ फिल्मों में फिल्म majboor थी 12वें नंबर पर और इस फिल्म ने एक करोड़ तीस लाख रुपए का बिजनेस करके यह एक सेमी हिट फिल्म साबित हुई थी।
दोस्तों, साल 1974 की हिट फिल्मों की बात करें तो पहले नंबर पर रही थी मनोज कुमार की रोटी कपड़ा और मकान, दूसरे नंबर पर रही थी फिल्म चोर मचाए शोर। साल की टॉप फाइव अगली फिल्मों में फिल्में थी दोस्त, प्रेम नगर और विदाई। इसी साल जहां साल की सबसे बड़ी हिट फिल्म रोटी कपड़ा और मकान में अमिताभ बच्चन भी फिल्म का हिस्सा रहे थे, तो अमिताभ की एक और फिल्म बेनाम भी इस साल रिलीज़ हुई थी, जो कि एक फ्लॉप फिल्म साबित हुई थी। दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल Bollywood Unboxing को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।